असलामलेकुम आप आप सारी लोग खेरियत सुनगे आज के इस लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप एक ट्रेंडिंग जो आज कर चल रही है रिली किस तरह से एडिट कर पाऊगे यह स्क्रेंग के उपर आप देख पा रहे हो इस तरह कि हम एडिटिंग करने वाले हैं जिसके पर टाइम लाइन भी शो होगी उस वीडियो की तो यह आज कर बहुत चल रहा है टिक टॉक के उपर और साथ ही इंस्ट्राग्राम के उपर भी तो हम चलते हैं आज मुबाइल स्क्रीन के उपर मुबाइल के उपर मैं आपको एडिट करके अज श्वां घुन तो यहां पर देखिए में व Love Impact लगा सकता हूं कूछ इस तरह से और जितने भी मुझेफेक्ट चाहिए में यहां पर इफेक्ट लगा सकता हूं ठाच है जो जॉ भी event है वो में यहां पर लगा दूंगा जो भी मुझे समझाएंगी उसके बाद मैं क्या करूए मैंने बैसिकली यह पूरी स्क्रीन और रेड़ी रिकॉड कर chess cannot कि एसको आपने क्या करना है इस तरह से करके इसको प्ले करके निए पूरी बेग्र्पीन एक बार रिकॉड कर लेनी है है रिकॉड करने के बाद अब मैं यह already record कर चुका हूँ, आप click करोगे second layer के उपर, और यहां से stock के अंदर जाके, यह लेखे मेरे पास, यह screen already recorded है, इसी की, right, तो मैं क्या करूँगा, इसको करूँगा crop, तो simple, यहां पर मैं free crop के उपर आऊँगा, और यहां पर मैं इसको कुछी इस तरह से crop कर लोगा, ओके, यह मैं crop कर चुका हूँ, अब देखें, इसको मैं कहीं पर भी रखना चाहूँ, इसको चोटा बड़ा करना चाहूँ, तो इस तरह से कर सकता हूँ, यहां पर मैंने इसको रख दिया, और यहां पर देखें, यह मेरे पास real आचुकी है, इसको मैं एक बार थोड़ा सा यहां से adjust कर लूँगा, जहां से यह start हो रही है, तो basically यहां से यह start हो रही है, मैं इसको crop किया, fall to part को मैंने cut out किया, इसको मैंने add किया, और यहां पे मैंने इसको set कर लिए, अब देखें, कुछ इस तरह से आपको नजर आ रहा है, जो नीचे timeline चल रही है, और उसी तरह से ह हो रही है, पर नीचे जो जो भी हमारे timeline के अंदर clips हैं, वो यहां पे show हो रहे है, अब इसके साथ साथ आप इसके अंदर कोई भी sound add करना चाहो, तो यहां से sound add कर लो, ठीक है, मैं यहां से sound add कर लिए है, मैंने, okay, और उसके बाद अगर आप मजीद इसके ऊपर कोई text add करना और मैं यहां पर different font use कर लोंगा, यहां से यह वला font और इसके जो colors हैं, उनको मैं यहां से change कर पाऊंगा, जो भी colors मुझे चाहनी होंगे, वो मैं यहां से change कर लोंगा, मुझे white color सही लग रहा है, बिल्कुल minimalist सा, तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लोंगा, तो यह आगया इसके उपर रख दूँगा, और इसके बाद यहां पर मेरे पास opacity है, इसको मैं कम जादा कर सकता हूँ, watermark के अंदर opacity थोड़ी कम होती है, तो इस तरह से मैं इस पूरी video के उपर यह जो है apply कर दूँगा, तो अब यहां पर देखें, मैं sound को बंद कर देता हूँ copyright की वजए से और यहां पर देखें, जो वीडियो है, वो चल रही है उस तरह से, और हमारा watermark भी show हो रहा है, और जो कुछ भी हम चाह रहे थे, उस तरह से वो show हो रहा है, तो यह था एक simple से tutorial, इस तरह से आप एक trending reel, अपनी creativity को use करते हुए, बता सकते हैं, method में आपको बता दिया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि नेक्स्टाइब लिए वीडियो से आप तक timely management में पहुंसे के, मिलते हैं चोला, नेक्स्ट वीडियो के इंदे टेलें, keep learning, keep exploring, I love this